Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे MOIL के quarterly results के बारे में और देखेंगे कि किस तरीके से जो है कंपनी के इस बार quarterly results आते हुए दिखे हैं और आगे आपको इस स्टॉक के अंदर किस तरीके का जो है रुझान देखने को मिल सकता है MOIL के अंदर। तो हमने ऑलरेडी MOIL पे एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी जो है बना रखी है, आपने शायद देखी ना हो तो आप देख भी सकते हैं, हमारे जो है यूट्यूब चैनल पे आपको जो है ये मिल जाएगी। और यहाँ पे हमने लिखा भी था कि 11 साल में इस स्टॉक ने दिया है केवल नेगेटिव रिटर्न, तो क्या आप कहीं मौका बन रहा है या फिर कुछ नहीं बन पा रहा है। तो यहाँ पे जो है कि अब परफॉर्मेंस देखेंगे कि किस तरीके से एक साल पहले, एक महीने पहले की जो है ये वीडियो है। तो आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो मैंने इसको एक्चुअली लिखा यही इसीलिए था कि आगे परफॉर्मेंस इनकी सुधरती हुई सी लग रही है, तो इस वजह से जो है मैंने ये वाली टैगलाइन जो है मैंने इसमें दी थी कि 11 साल तक नेगेटिव रिटर्न है, लेकिन अब कहीं जाके थोड़ा बहुत मौका बनता हुआ दिखेगा या नहीं दिखेगा ये देखने वाली बात है चार्ट के ऊपर। तो अगर बात करेंगे परफॉर्मेंस की कि इस बार की परफॉर्मेंस कैसी आती हुई दिखी है, तो उसमें देखेंगे तो यहाँ पे एक year on year, quarter on quarter दोनों तरीके से इनकम तो बढ़ी है। प्रॉफिटेबिलिटी की भी बात करें तो ईयर ऑन ईयर तो प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ही शानदार जो है आती हुई दिखी है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत जरा सी मतलब प्रॉफिटेबिलिटी एक डाउन जाती हुई दिखी है, लेकिन सिक्स मंथ के हिसाब से देखेंगे तो एक बहुत ही मतलब शानदार प्रॉफिटेबिलिटी जो है कंपनी ने इस बार कैप्चर की है, अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी में जो है कंपनी आती हुई दिखी है। एंड uh, जो परफॉर्मेंस जो किया है ईयर ऑन ईयर, जो परफॉर्मेंस जो सबसे बढ़िया आई है वो आई है माइनिंग प्रोडक्ट से भी आई है, मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट से भी आई है एंड पावर से भी आती हुई दिखी है। क्वार्टर क्वार्टर थोड़ा सा हल्का जो है माइनिंग प्रोडक्ट पे जाता हुआ दिखा है परफॉर्मेंस। मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट पर लेखेंगे देखेंगे तो ये quarter quarter year on year दोनों तरीके से जो है परफॉर्म बढ़िया किया है। पावर में भी थोड़ा क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक डाउनफॉल देखने को मिला है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ओवरऑल एक मिला जुला सा जो है इनका इस बार का परफॉर्मेंस जो है रहा है MOIL का। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। नीचे दिए गए प्रोग्राम से जुड़ने के लिए आप हमें मेल या कॉल करके पता कर सकते हैं, आप या हमारे टेलीग्राम चैनल से डायरेक्ट जुड़ के आप हमारे मेंबरशिप प्रोग्राम को अवेल कर सकते हैं। यहाँ पे अगर बात करें स्टॉक के चार्ट की, तो स्टॉक में देखेंगे तो अब थोड़ा-थोड़ा जो है स्टॉक में एक परफॉर्मेंस अपसाइड जो है बन रही है इसमें। और अगर देखेंगे तो स्टॉक ने जो नीचे जो लो लगाया है वो लगाया करीब करीब 85 के आसपास का। वहां से देखेंगे तो 38.2% के रेजिस्टेंस के ऊपर अब निकलने में थोड़ा सा स्टॉक जो है निकलने लगा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि ये 61% की रेजिस्टेंस के आसपास तक कब तक पहुंचता है, ये भी थोड़ा देखने वाली बात है। करीब 215-220 रुपए के आसपास, इसके ऊपर अगर जाता है तो और बढ़िया है। सबसे ज्यादा इसमें देखेंगे तो आप आपको रेड कैंडल सबसे ज्यादा दिखेंगी, एक एक महीने की कैंडल है, एक एक महीने में आप देखेंगे तो इसमें रेड कैंडल के मुकाबले ग्रीन कैंडल बहुत ही कम है इनकी मात्रा में।
तो यहाँ पे अगर बात करते हैं तो स्टॉक की अगर परफॉर्मेंस यहाँ से अगर हम आके तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये वाला हम एरिया हम जो है बेस मान के चलते हैं, क्योंकि यहाँ तक स्टॉक जो है डाउन आया, फिर इसके बाद में जो है यहाँ से घूमा भी है अच्छे तरीके से। और स्टॉक की अगर बात करें तो 38.2 परसेंट की रेजिस्टेंस मतलब अपने बुलिश ट्रेंड में जो है लौटने की अब ये कोशिश कर रहा है। इस वाले महीने की कैंडल भी जो है ग्रीन कैंडल जो है बन रही है, बहुत ही शानदार जो है, क्योंकि इससे पहले जो रेड कैंडल है इन दो को तो इसने करीब करीब जो है ढकी दिया है। एक महीने की कैंडल और अभी ये तो पूरा अभी तो महीना है। तो यहाँ पे अगर बात करते हैं तो ये स्टॉक मुझे लगता है अब यहाँ से एक निकलने का दमखम रखता है। इस एरिया से अगर ये निकलता है और दोबारा से ये अपना दो सौ रुपए के ऊपर जाके अगर ये ट्रेड करता है तो मेरे हिसाब से जो है इसमें परफॉर्मेंस सुधरेगी। नीचे एक बेस जो इसका जो बना हुआ है वो बना हुआ है वन फिफ्टी थ्री रुपीज के आसपास का। तो अगर देखा जाए मंथली लेवल पे तो स्टॉक जो है बुलिश ट्रेंड में है, क्योंकि परफॉर्मेंस अच्छी है, रेड ये ग्रीन कैंडल जो है बन रही है। एंड uh, साथ के साथ अगर वीकली रेंज में भी देखेंगे तब भी एक बुलिश फॉर्मेशन जो है होता हुआ दिख रहा है। एंड डेली के हिसाब से भी देखेंगे तो फॉर्मेशन जो है बुलिश में ही चल रहा है। एक अच्छा खासा जो है एरिया का इसने ब्रेकआउट दिया है। तो अगर यहाँ से परफॉर्मेंस मुझे लगता है सुधरती हुई दिखनी चाहिए, इसकी नीचे के स्टॉप लॉस इसमें लगाना चाहिए वन फिफ्टी फाइव रुपीज का। कोई भी अगर शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म किसी के लिए भी अगर लेना चाहता है फिर देखना चाहिए। मुझे लगता है कि यहाँ से स्टॉक जो है परफॉर्म ये करना चाहिए, जिस तरीके का Result जो है आता हुआ दिखा है MOIL का उसको देखते हुए। एंड uh, साथ के साथ देखेंगे तो टेन की ईपीएस है, स्मॉल कैप कंपनी है, 4.26 की डिविडेंड यील्ड है, 10 की फेस वैल्यू, फेस वैल्यू और डिविडेंड यील्ड बहुत ही अच्छी है इस कंपनी की। डिविडेंड देखेंगे तो रेगुलर डिविडेंड टेकर है कंपनी एंड डिविडेंड रेगुलर दे रही है। 2017 में इसने बोनस भी दिया है। तो परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर आप देखेंगे, और दूसरी बात क्या है, डेप्ट फ्री कंपनी है। तो डेप्ट फ्री कंपनी बहुत ही शानदार है। वैसे तो अगर MOIL की अगर बात करी जाए तो हालांकि काफी टाइम से नहीं चली है, अब चलने की इसकी बारी मुझे लगता है अब आने वाली है, इसको चलना चाहिए। अच्छा खासा शेयर होल्डिंग पैटर्न है। एंड uh, साथ के साथ अगर आरओई की बात करी जाए तो छह सवा छह परसेंट की, अगर नहीं चलेगी तो फिर बात अलग है, लेकिन यहाँ से अगर चलती है तो परफॉर्मेंस मुझे लगता है इसकी सुधरती हुई देखनी चाहिए। और देखते हैं क्या रहता है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है। और यहाँ से क्या है कि अपने आप स्टॉक जो है बताने भी लग रहा है धीरे धीरे करके, डेप्ट फ्री कंपनी, और स्टॉक जो है बताने लग रहा है धीरे धीरे करके अपने आप ही, क्योंकि ये वाली जो ग्रीन कैंडल बन रही है, अब देखना पड़ेगा ये फॉर्मेशन जो है कहाँ तक जाता है इस महीने का, यहीं तक रह जाता है फिर दोबारा नीचे आता है। अगर ये यहाँ से नीचे अगर आता है तो मेरे हिसाब से फिर कोई इसमें एक ज्यादा बढ़िया फॉर्मेशन नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ से ये फॉर्मेशन कंटिन्यू होना चाहिए, ग्रीन कैंडल जो है और अपसाइड में जो है जानी चाहिए और इसको जो है स्ट्रॉन्गनेस मिलनी चाहिए, तो एक अच्छा खासा जो है इसमें कन्विक्शन आता हुआ दिखेगा। तो अपना भी एनालिसिस लेकिन एक बार जरूर कर ले स्टॉक के ऊपर, उसके बाद ही स्टॉक को बाई से लिया होल्ड करें। शॉर्ट टर्म के हिसाब से लेकिन एक बाई बनता है एंड लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी बाई बनता है। उस वाले जो है एरिया को आप एक अपना बेस मान के चलें, उसको स्टॉप लॉस मान के चलें और स्टॉक में जो है बाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, होल्ड इसको किया जा सकता है। तो इस स्टॉक से रिलेटेड अगर कोई और भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। Thank you.